ठीक है? तो फ़र्स्ट है हमारा लोगैरिथम फ़ंक्शन ठीक है? लोगैरिथम फ़ंक्शन आप लोगों ने इलेवेंथ में डिस्कस कर लिया होगा, ठीक है? बस मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ। देखिए ग्राफ आपको देखना चाहिए, अगर ए वन से बड़ा है ए अगर वन से बड़ा है तो इसका ग्राफ ऐसे प्लॉट होता है। क्लियर ठीक है? ये कब है? जब आपका बेस वन से बड़ा हो। और ध्यान रखना लोगैरिथम का डोमेन हमेशा पॉजिटिव होता है। और अगर बेस आपका ज़ीरो से वन के बीच में लोगैरिथम का बेस कभी वन नहीं होता है तो बेटा आपका ग्राफ जो प्लॉट होगा वो ऐसे होगा। ठीक है? ये आपका ग्राफ होगा। तो आपको एक ग्राफ क्लियर होने चाहिए, ठीक है? लोगैरिथम और एक्सपोनेंशियल के तो होने ही चाहिए। और बाकी हमने जो इस ग्रेटेस्ट इंटीजर ग्रेटेस्ट इंटीजर पढ़ाई, आपको सबको याद होने चाहिए, ठीक है? जो आपका ए है बेटा वो इस केस में ज़ीरो से वन के बीच में होगा। ज़ीरो से वन के बीच में होगा। ए आपका वन से बड़ा है इस केस में, ए आपका ज़ीरो से वन के बीच में है, ठीक है? लोगैरिथम फ़ंक्शन तो आप देख सकते हैं इस ग्राफ में आपको दिख रहा है, देखिए आप दिख रहा है, आपको फील हो रहा है कि जैसे जैसे मैं x को बढ़ा रहा हूँ, जैसे जैसे x increases हो रहा है कॉरस्पॉन्डिंगली वैल्यू बढ़ रही है y की। देखिए ज़ीरो पे माइनस इंफिनिटी से आकर सीधे सीधे बढ़ती जा रही है और जब x infinity हो रहा है ये रहा तो आप देख सकते हैं इस केस में तो ये इंक्रीजिंग दिख रहा है हमें। क्या है? इंक्रीजिंग और इस केस में आप देखिए जैसे आप x बढ़ा रहे हो, ठीक है, x आप बढ़ा रहे हो तो कॉरस्पॉन्डिंग y कम होता जा रहा है तो बेस अब जब आपका ज़ीरो से वन के बीच में होगा तो फ़ंक्शन आपका क्या होगा? डिक्रीजिंग। तो हम ग्राफ को देखकर भी इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग बढ़ा सकते हैं। सबसे इजी वे ग्राफ ही होता है। अगर हमें फ़ंक्शन का ग्राफ हम प्लॉट कर सकते हैं, ठीक है, तो आप फ़ंक्शन को बता सकते हैं इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, ठीक है। नेक्स्ट है exponential, y is equals to a raise to the power x, ठीक है। इसमें भी दो केस होंगे, बेस आपका वन से बड़ा हो तो बेस आपका जब वन से बड़ा होता है तो एक्सपोनेंशियल का ग्राफ ऐसा बनेगा, ठीक है। ये आपका बेटा जब ए बेस वन से बड़ा है और जब आपका बेस वन से छोटा है, ठीक है, जब आपका बेस ज़ीरो से वन के बीच में, ठीक है, पॉजिटिव की बात करते हैं तो आपका बेटा ग्राफ ऐसा बनता है, जब ए आपका जीरो से वन के बीच में। ठीक है, इसका जो डोमेन होता है वो रियल नंबर होता है। उसका डोमेन तो क्या होता है? पॉजिटिव रियल नंबर। इसका डोमेन क्या होता है? Positive, sorry, all, all real number. हम बेस वन से बढ़ाए तो ग्राफ ऐसा और ऐसा। तो आप देख सकते हो इसमें फंक्शन कैसा है? इंक्रीजिंग फंक्शन। कैसा है? इंक्रीजिंग। और इसमें फंक्शन हमारा कैसा है बेटा? डिक्रीजिंग फंक्शन। इसमें हमारा फंक्शन कैसा है? इंक्रीजिंग। और इसमें हमारा फंक्शन कैसा है? डिक्रीजिंग फंक्शन। तो लोगैरिथम और exponential show that the function f, example है आपकी एनसीईआरटी का eight, example eight, show that the function, show that the function f, show that the function f given by, given by fx, given by fx equals to x cube minus 3x square plus 4x, x cube minus 3x square plus 4x, x belongs to R, is increasing on R, is increasing on R. मतलब रियल नंबर के सेट में ये जो फंक्शन है, रियल नंबर के सेट में ये जो फंक्शन है वो हमेशा क्या होगा? इंक्रीजिंग होगा। तो हमारा काम क्या है? हमें एफ डैश, हमें एफ एक्स का गिवन है, गिवन एफ एक्स, हमें ये बताना है अगर इंक्रीजिंग प्रूफ करना है तो हमें एफ डैश एक्स का ओनली जीरो आना, ग्रेटर देन जीरो आना चाहिए हमारा। ठीक है, तो एफ एक्स हमारा क्या है? X cube minus three x square plus four x. आप इस फंक्शन को, इसका डेरिवेटिव आप फाइंड करेंगे f x, f dash x, तो इसका हो जाएगा three x square minus six x और प्लस फोर। ठीक है, अब आप चेक करेंगे इस फंक्शन का पहले डिस्क्रिमिनेंट आ क्या रहा है। भाई थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व के ऐसे दो फैक्टर जो सिक्स दे, तो पहली बात तो ऐसे फैक्टर हो नहीं रहे। तो हमारा सबसे पहला काम क्या होता है? डी चेक करते हैं। अब हम डी चेक करा तो हमने डी देखा बी स्क्वायर माइनस सिक्स का square minus four into three into four.
तो ये कितना हो गया बेटा? Thirty six minus forty eight, thirty six minus forty eight, ये आ गया minus twelve, which is less than zero. अब अगर किसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का, किसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का अगर डी नेगेटिव है और लीडिंग कोफिशिएंट पॉजिटिव है, लीडिंग कोफिशिएंट मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, या आप अगर की पॉइंट लिख लें, in a x square plus b x plus c, ठीक है, और इस एक्सप्रेशन को मैंने एफ एक्स दे दिया। अगर इसका ए पॉजिटिव है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, और डी नेगेटिव है, ए पॉजिटिव है और डी नेगेटिव है, तो आपका एफ एक्स हमेशा ही पॉजिटिव होगा, आपका एफ एक्स हमेशा ही पॉजिटिव होगा। और in a x square plus b x plus c, यह आपका क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, अगर ए आपका नेगेटिव है और डी भी नेगेटिव है तो कोई रियल रूट, कोई इसके रियल रूट्स नहीं होंगे, ना इसके ना इसके, तो इस केस में आपका एफ एक्स भी क्या होगा, नेगेटिव होगा हमेशा। अब कितना होगा मिनिमम वो पता नहीं, लेकिन होगा हमेशा नेगेटिव ही, होगा हमेशा नेगेटिव ही। आपने बचपन में क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के ग्राफ पढ़ के आए हो पैराबोलिक, तो पहले वाले केस में तो ऐसा ग्राफ बनेगा, ठीक है, मैं आपको बता देता हूं, पहले वाले केस में तो बेटा आपका ऐसा ग्राफ बनेगा, ऐसा, देखिए ये, इसमें क्या हो रहा है आपका ए पॉजिटिव और डी नेगेटिव है। क्यों? क्योंकि आप फील कर सकते हैं रूट्स रियल है ही नहीं, तो ग्राफ कहीं टच करेगा ही नहीं। और दूसरे वाले केस में आपका ग्राफ ऐसा बनेगा, ए नेगेटिव है और डी भी नेगेटिव है। भाई रूट्स रियल कब होते हैं? जब एक्स की दो पॉइंट पे कट करेगा तभी तो वैल्यू कुछ मिलेगी। तो इसमें बेटा आपका एफ एक्स हमेशा क्या होगा, ओनली पॉजिटिव, और इसमें आपका एफ एक्स हमेशा क्या होगा, ओनली नेगेटिव। ये आपको याद करना है, आपको लर्न करना है। तो here, here D आपका क्या था, माइनस ट्वेल्व आ रहा था, विच इज नेगेटिव, तो it means three x square minus six x plus four is always positive, तो it means f x is increasing, strictly increasing. तो एफ डैश एक्स क्या आ गया, ये आपका एफ डैश एक्स ही था, तो ये ऑलवेज पॉजिटिव आ गया, तो it means f x is increasing function, किसमें, गिवन सेट आर में। अगला एग्जाम्पल 11 है, एग्जाम्पल 11 है, पहले हम एक टाइप के कर रहे हैं। Find the interval, find the interval, find the intervals in which, in which The function f, the function f, the function f given by the function f given by fx equals to 4x cube minus 6x square minus 72x plus 30 is first is increasing, first is increasing and second is decreasing. आपको इंटरवल फाइंड करना है किस इंटरवल में फंक्शन है इंक्रीजिंग होगा और किस इंटरवल में ये फंक्शन डिक्रीजिंग होगा। मैं आपको टू मिनट दे रहा हूं, ट्राई कीजिए। सबसे पहले एफ डैश एक्स निकालो आप, और मैंने इनइक्वालिटीज आपको सिखाई है कि इसमें फंक्शन वाले चैप्टर्स में वो अप्लाई होंगी यहां पर, वो आपकी अप्लाई होंगी यहां पे, आप ट्राई कीजिए। सॉल्यूशन हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात तो आपको गिवन दे रखा है function f x equals to four x cube minus six x square plus minus seventy two x और प्लस थर्टी। अब हमें पॉलिनोमियल फंक्शन का हमेशा डोमेन पता होता है आर, इसका डोमेन क्या होगा आर। तो हम रियल नंबर में बात करेंगे। अब ये बताना है किस इंटरवल में इंक्रीजिंग होगा और किसमें। तो हम सबसे पहला काम करा एफ डैश एक्स, तो हमने एफ डैश एक्स निकाला twelve x square minus twelve x और माइनस सेवेंटी टू, ठीक है, ये आपका डेरिवेटिव आ गया इसका। अब पहला पार्ट क्या आएगा हमारा, यहाँ पहला पार्ट है for increasing, for increasing, for increasing. तो फॉर इंक्रीजिंग में हमने क्या रखा, एफ डैश एक्स को ग्रेटर देन जीरो रखा। तो एफ डैश एक्स अगर आपका ग्रेटर देन जीरो है तो देखिए क्या हो गया, twelve x square minus twelve x minus seventy two greater than zero. अब हमें इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करना है, तो twelve x square minus twelve x minus seventy two, सबसे पहले मैं इसको डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दूंगा, सबसे पहले मैं इसको डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दूंगा, तो we have x square minus x minus six greater than zero. आप देख लीजिए ट्वेल्व से डिवाइड करा, x square minus x minus seventy two, ठीक है, और minus seventy x square minus x minus six greater than zero. अब आप इसको फैक्टराइज करो तो आपका फैक्टर आएगा एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू, greater than zero. तो अब आप नंबर लाइन ड्रॉ करोगे, आपको रिकॉल हो रही होंगी चीजें। ये रूट आपको देगा थ्री, ये रूट आपको देगा माइनस टू, तो आपने इसको लिखा है यहाँ पे माइनस टू और इसको लिखा थ्री। अब प्लस माइनस प्लस, ये आपको याद होगा। अब हमें इंक्रीजिंग के लिए चाहिए, ठीक है, इंक्रीजिंग के लिए चाहिए। तो आप देखिए इंक्रीजिंग के लिए आपने क्या करा, जो आपका x होगा वो बिलोंग करेगा कहां से, माइनस इंफिनिटी से, तो माइनस टू यूनियन थ्री से लेके इंफिनिटी, माइनस टू से लेके माइनस इंफिनिटी से माइनस टू यूनियन थ्री से लेके इंफिनिटी। तो इस इंटरवल में क्या होगा, आपका एफ डैश एक्स पॉजिटिव होगा, तो इस इंटरवल में आपका एफ एक्स क्या होगा, इंक्रीजिंग। अब आप सेकंड पार्ट देख सकते हैं। अब क्योंकि पॉलिनोमियल are में डिफाइन है और हमने एक इंटरवल ये बता दिया कि इसमें इंक्रीजिंग है, तो ऑफकोर्स से बच्चे वाले में क्या होगा, फंक्शन डिक्रीजिंग होगा। ऑफकोर्स से बच्चे वाले उसमें क्या होगा, फंक्शन डिक्रीजिंग होगा। तो सेकंड पार्ट हमारा है एफ एक्स इज डिक्रीजिंग, तो f x is decreasing in, ये आप डायरेक्टली अब लिख सकते हो, f x is decreasing in two to three, minus two to three. इस इंटरवल में आपका एफ डैश एफ एक्स क्या होगा, डिक्रीजिंग। क्यों? क्योंकि इस इंटरवल में आपका एफ डैश एक्स क्या आ रहा है, नेगेटिव। एफ डैश एक्स क्या आ रहा है, negative in x belongs to minus two to three. तो बहुत इजी है चीजें, है ना, बहुत इजी है बेटा, बहुत इजी है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट टू। क्वेश्चन ये कह रहा है show that the function f given by, show that the function f given by, show that the function f given by fx equals to sin x, fx equals to sin x is first option increasing in, increasing in open interval 0 to pi by 2. Second part, decreasing in, decreasing in open interval pi by 2 to pi, open interval in pi by 2 to pi. Third part, neither increasing, neither increasing, increasing को मैं ऐसा लिखूंगा, nor decreasing in 0 to pi.
तो देखो नीदर नॉर वाला आपको पता है कि इंटरवल में अगर फंक्शन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग कुछ भी हो रहा है तो हमें वहां से उस फंडे को क्लियर करना है, वहां से उस फंडे को क्लियर करना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। पहला भाई हमें तो सबसे पहले हमने लिख लिया, हमें गिवन क्या है, f x equals to sine x, ठीक है। चलिए पहला हमें बताना है increasing in zero to pi, increasing in zero to pi by two. तो आप एफ डैश एक्स, सबसे पहले एफ डैश एक्स भी निकाल के रख लो स्टार्टिंग में, तो वो होगा कॉस एक्स। तो f dash x first quadrant में, देखो फर्स्ट क्वाड्रेंट में एफ डैश एक्स, ठीक है, एफ डैश एक्स क्या है, कॉस एक्स है, और वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा in, in zero to pi by two, in zero to pi by two. तो f dash x cos x आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा in zero to pi by two. दूसरा पार्ट क्या है हमारा, डिक्रीजिंग, ठीक है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस एक्स की वैल्यू पॉजिटिव होती है, आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। दूसरा क्या है, decreasing in pi by two to pi, second quadrant, तो एफ डैश एक्स जो कॉस एक्स है वो आपका नेगेटिव होगा, वो आपका क्या होगा, नेगेटिव होगा in zero to pi, sorry pi by two to pi, negative होता है सेकंड क्वाड्रेंट में। तो पहले में तो क्या हो गया, f x is increasing hence proved, और सेकंड में देखिए क्या हो गया, एफ एक्स इज डिक्रीजिंग, क्योंकि एफ डैश एक्स नेगेटिव आ गया, तो एफ एक्स इज डिक्रीजिंग। बहुत इजी है, पता है, बहुत इजी है चीजें, आप कर लोगे आराम से, बस आपको डेरिवेटिव निकालना आना चाहिए और पता होना चाहिए कि वो फंक्शन गिवन इंटरवल में बिहेव कैसा करेगा, बस और कुछ भी नहीं है। Third part, for, for zero to pi f dash x क्या होगा, कॉस एक्स है, है ना, तो in zero to pi, in zero to pi जो आपका एफ डैश एक्स है वो पॉजिटिव भी है और एंड एफ डैश एक्स क्या है वो नेगेटिव भी है। भाई कॉस एक्स फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो पॉजिटिव हो गया, सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव हो गया, तो जो एफ एक्स होगा, अब ध्यान रखना गिवन इंटरवल में या तो पॉजिटिव होना चाहिए नेगेटिव होना चाहिए, खा-, दोनों नहीं होने चाहिए, दोनों एक साथ नहीं होने चाहिए, है ना, दोनों एक साथ नहीं होने चाहिए। तो एफ एक्स आप एक्स एफ हमारा क्या होगा, f x is neither increasing, neither increasing और नॉर डिक्रीजिंग। चीजें बहुत इजी है, बहुत ही इजी है बेटा, बहुत इजी है, ठीक है, क्लियर।
एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व, अच्छा क्वेश्चन है ये। एग्जाम्पल ट्वेल्व क्वेश्चन ये कह रहा है find intervals, find intervals, find intervals in which the function, in which the function, in which the function given by, function given by fx equals to sin 3x, fx equals to sin 3x, x belongs to 0 to pi by 2, x belongs to 0 to pi by 2, okay, x belongs to 0 to pi by 2, a increasing, a increasing और b decreasing. आपको वो इंटरवल बताने 0 टू पाई बाय 2 में कि sin 3x जो आपका है वो किस इंटरवल में आपका इंक्रीजिंग होगा और किस इंटरवल में बेटा आपका डिक्रीजिंग होगा। क्वेश्चन नोट डाउन कर लीजिए। Find intervals in which the function f given by fx equals to sin 3x, x belongs to 0 to pi by 2, fx आपको बताना है किस इंटरवल में इंक्रीजिंग होगा और डिक्रीजिंग होगा किस इंटरवल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सॉल्यूशन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना बेटा। आपका x जो है वो लाई कर रहा है 0 to pi by 2, close interval दे रखा है। तो सबसे पहली बात तो हमें 3x दे रखा है ना, तो 3x आपका लाई करेगा 0 टू 3 पाई बाय 2 में। सबसे इंपॉर्टेंट बात अब ये आ गई है, मतलब x 0 to pi by 2 में, लेकिन हमें तो 3x दे रखा है, ठीक है। तो 3x में ही आप देखो 0 से लेके ये आपका पाई बाय 2, ये आपका पाई और ये आपका 3 पाई बाय 2, आपने तीन इंटरवल कवर कर लिए, आपने तीन इंटरवल कवर कर लिए। अब क्वेश्चन है हमें पाई बाय 2 मिलेगा कब? हमें तो, क्योंकि हमें तो ये देखना है ना साइन एक्स यहां से यहां, फिर यहां से यहां, फिर यहां से यहां, हमें तो एक एक 90 के इंटरवल ब्रेक करना है। हमें 3x में तीन 90 के इंटरवल मिल रहे हैं, तो हम यहाँ ब्रेक करेंगे इंटरवल को, ठीक है। तो ब्रेक द इंटरवल्स, क्या होगा? ब्रेक द इंटरवल्स।
Break the intervals. तो आप देखिए ब्रेक करेंगे कैसे। अब आप पहले सोचिए हमें जीरो से पाई बाय टू मिलेगा कैसे, तो हमारा तो जीरो है, तो हमें three x pi by two के इक्वल चाहिए। हमें थ्री एक्स क्या चाहिए, पाई बाय टू के इक्वल। तो हमने देखा पहला इंटरवल हमारा ब्रेक करेगा x equal to pi by six पे। क्लियर। अगला हमें क्या चाहिए, पाई चाहिए, क्योंकि फिर पाई बाय टू से पाई तक की कहानी है। तो एक्स थ्री एक्स पाई के इक्वल होगा, तो एक्स हमारा होगा पाई बाय थ्री पे, और लास्ट हमारा होगा पाई बाय टू पे। तो हमारा तीन इंटरवल ब्रेक हो गए। हमने जो गिवन कहानी थी, जो दे रखी थी कहानी, उसको ब्रेक कर दिया तीन इंटरवल में, zero to pi by six, pi by two six to pi by three और पाई बाय थ्री से पाई बाय टू। आ गई यहां तक की बात समझ में, क्लियर। अब हम करेंगे ग्रा, अब हम, अ, बात करते हैं, अब हमारा एफ एक्स कितना है, साइन थ्री एक्स। तो हम यहां से एफ डैश एक्स निकाल लेंगे, which is three cos three x, which is three cos three x. ठीक है, अब थ्री एक्स आपका दो इंटरवल में ना, बट आप थ्री एक्स की बात कर रहे हो, ठीक है। तो पहला हम लेते हैं, पहला हम लेते हैं, ठीक है, एक्स आपका बिलोंग करेगा, ठीक है, एक्स आपका बिलोंग करेगा zero to pi by six में, पहला केस, पहला इंटरवल ये वाला। तो अगर एक्स आपका zero to pi by six में बिलोंग कर रहा है तो हमें तो थ्री एक्स से मतलब है, तो थ्री एक्स आपका बिलोंग करेगा zero to pi by two में। आगे बात समझ में, देखो पूरा फर्स्ट क्वाड्रेंट आ गया। तो zero to pi by two में कॉस थ्री एक्स कैसा होता है, पॉजिटिव, तो इधर कॉस थ्री एक्स कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। और अगर कॉस थ्री एक्स पॉजिटिव हो गया तो अब बेटा आपका एफ डैश एक्स भी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, क्योंकि थ्री तो हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा। आपका थ्री तो क्या रहेगा, हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा। तो in zero to pi by six f dash x क्या हो जाएगा, पॉजिटिव आ गया। It means f x is increasing, f x is increasing in zero to pi by six. Got it? पहला हमने क्या करा, एफ एक्स के लिए हमने क्या करा, एफ डैश एक्स निकाला, तीन इंटरवल में ब्रेक करा है, क्योंकि तीन को, क्योंकि हमें एक्स ना देके थ्री एक्स दे रखा है, तो हमारा zero to pi by two तो जीरो से पाई बाय सिक्स में मिल रहा है थ्री एक्स, फिर पाई बाय टू से पाई मिलेगा, पाई बाय सिक्स से पाई बाय थ्री, और पाई बाय थ्री से पाई बाय टू हमारा पाई से थ्री पाई बाय टू मिल जाएगा। अब हम दूसरा चेक करेंगे। दूसरा हमें क्या दे रखा है, एफ एक्स।
ठीक है, दूसरा हमारा इंटरवल क्या होगा? X belongs to pi by six से पाई बाय थ्री ठीक है? तो आपका बेटा थ्री एक्स कहाँ बिलोंग करेगा? थ्री एक्स आपका बिलोंग करेगा पाई बाय टू से लेके पाई तक। सेकेंड क्वाड्रेंट तो अब आप देखें एफ़ डैश एक्स होगा क्या आंसर है? वही थ्री कॉस थ्री एक्स तो सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है? नेगेटिव तो जो कॉस थ्री एक्स है इंप्लाइज दैट वो क्या हो जाएगा? नेगेटिव तो अगर कॉस थ्री एक्स नेगेटिव हो गया तो एफ़ डैश एक्स भी क्या हो गया? नेगेटिव तो f x is decreasing f x is decreasing हम सेम फॉर थर्ड के लिए हम कर सकते हैं। सेम हम थर्ड के लिए कर सकते हैं। आपका x बिलोंग कर रहा है पाई बाय थ्री से पाई में सॉरी पाई बाय थ्री से पाई बाय टू में। तो आपका जो थ्री एक्स है, ठीक है थ्री एक्स है वो कहाँ बिलोंग करेगा? पाई से पाई बाय टू पाई से थ्री पाई बाय टू मतलब थर्ड क्वाड्रेंट पाई से थ्री पाई बाय टू। अब आप थर्ड क्वाड्रेंट में देखें, थर्ड में कॉस थ्री एक्स अगेन कैसा होगा? थर्ड में cos three x again negative तो f dash x also negative f dash x is also negative देखो नेगेटिव ही आ रहा है तो f x is also decreasing f x is decreasing function तो अब आप क्या करो, सबको कंबाइंड कर दोगे, ठीक है, आप सबको कंबाइंड कर दोगे तो देखो f x is increasing in zero to pi by six zero से पाई बाय सिक्स में इंक्रीजिंग है, और बाकी पूरे इंटरवल में बचे हुए में एफ़ एक्स क्या है डिक्रीजिंग है इन पाई बाय सिक्स से पाई बाय टू तक। That's all.